हां सो वीडियो बचे मेंनों विच रोकनी पही तो अप्पा फिर तो तुबारा शुरू कर देयां यूरी को टैलिजम तो ठीक है जी सो यूरी कैसेट दे बारे चेपे मैं तरह सारा कुछ दर्स दिता हाना सो ए टॉक्सिक काट्टों दा किड़नी लीवर दे विचे दी फॉर इस तरह के दिना वाटर नों सेव किता जा सकता है हना सो यूरी कैसेट दी जडिए एक्सक्रिशन है जानवर दी बहुत ही फाइदे मान तो थाबित उन्दी है क्यों क्योंकि एनिमल जड़ा है का अपने वाटर नों कंसर्व करके रख सकता है गा जिएके इंसेक्ट्स सो खिटनी जड़ी है नाइटोजूनेस बेस उन्हों होल्ड करके रख सकती है सो यूरी कैसेट जड़ा है गया हो दाकि डिल्यूट सुलूशन जड़ा है गा और त्यार करके रख देया है वह उन्हादी बोडी दे अंदर एक स्ट्रक्चर हुंदा क्लोक का समधे पैंसों क सब्सक्राइब कर देया है तो यूरी कैसेट जड़ा है और उन्हों सलूशन फॉर्म देविचे कनवर्ट करनें देया है ठीक है सो किस स्ट्रक्चर देविच उन्हों स्टोर करके रखने है कलोक का देविच है हना सो एथे वाटर जड़ा है फिर तो दुबारा पोड़ी अ योरी सब्सक्राइब कर देखनी है तुर्सक्राइब कर देखने देविच है न च blacks लूग ऐटनी धरी बार्ट कर गया आइए अध्यक्य और दोल्लंग set of cteравड भीच control तरुट कालर दा पोर्शन होंदा ठीक आ तो जो वाइट कलर दा पोर्शन है ना ओर यूरिक एसड दे क्रिस्टल्ज यह यूरेट्स भी चैन्दे उनन आनो आलीकांस ताडी बुक देवेचे ओवाइड कलर दा पोर्शन जड़ा है ना वनुद्विक एसे तरीका ते ना नाम देता गया गवैनो ठीक है ना सो ए बच्चे एस एदे फेशिल मेटर नो यूज किता जांदा है समय दे पर एदी बेस्ट नो पंचियां दी नो गवैनो नो यूज किता जांदा उत्हों दी यूरी कैसर जड़ा है गा कमर्शियल लेवल दे एक्स्ट्रेक्ट किता होंदा तो यूरी कैसे दा फार्मुला एक वरी तुसी देख लो मैन प्राइमेट्स जड़े साधी होर भी जड़े है ओभी यूरी कैसर कुछ ना कुछ सख्रीट कर दे जड़ा कि उन्हां दी बोड़ी देंदर बनेया सी न्यूक्लिक एसेड़ दी प्रूरेंस दी ब्रेक् सब्सक्राइब ना यूरी कैसे डी दिपोजीट होना शुरू हो जांता है दन परसंस जड़े होंदे है उनना नू दाला खान तो मना कर देया न यह कुछ दाला देविच कि यह प्रोटीन से ब्रेक्डाउन नो एकी तो यूरी कैसी प्रोटीूस हो ना ठीक है सू ओं वह सब्सक्राइब ना यूरी कैसीड बन गया सो इस तरीके दिनाल हुमन बींग्स दी फॉर्मेशन दी बोडी दे अंदर भी यूरी कैसीड थी फॉर्मेशन होंदी है अगे तो आड़े कुल आगया अमाइनो टैलिजम है ना सो कुछ जड़े मुलस्क से है गेने जा फिर काइ हुड साओन से है अनियुक्त ऑस सारी अमाइनो टैलिक अनिमल्स केंदेव ना थैस मोड ओए इक्सक्रीशन हो कि कैंदेए ना थे इस तो टैलिसमी बोडविशन वेस्ट प्रोड़क्स है गये ने में तानुक रादिते अमोणीया ते यूरिया यूरीक एसिड भाना पर क्र वैस्ट तोर थे कि ना नुबार कड़ दे है प्योरीं अडिनीन गोवानिन थे ना नुबार कड़ते हैं अधर वेस्ट देविच हूं तरको थोड़ी को थे होर प्रोड़क्ट आगे ठीक है तो कार्बन डैक्साइड ना पता ही यह ता नो इनी रैस्पिरेशन आला लेसन प्रोक्सिक भी हो चंदी है अमीबा जहां समाल एनिमल्स पॉंजीज हाइड्रा फ्लैट वांज अर्थ मॉंज बगारा जड़े कार्बन डैक्साइड जड़ी डिफ्यूजन प्रोसेस दे द्वारा ही अपनी बोड़ी सर्फिस तो बार कड़ दिन दे हैं जात की जड़े हा असी फूर्च खान नहीं हां नमक बगारा हाना तो यह भी बोड़ी दे विचेक सैसे दे विच प्रेजंट हों दे हैं ठीक है सो यूरीन फीसीज ते स्वेट पसीने राहीं वी असी ना मिनरसार्च नों बार कड़ देने हैं बाटर बहुत सारे जानवर जड़े हैं ठीक है अशी पानी पीँन देवियां ना को से दाफसरी वाचन नमटन हो गया है काफी सारे वाटर जड़ा है कर दिए बोड़ी दे रेस्पिरेशन दे दुराने भी वाटर बंदा यह बहुत ज़्यदा जुरूरिया तानों पता हियां ठीक है ज्यक्स ज्यक्रज रिशा हो ज़ी असी कहा देना नी आइडरेशन होगी है एदना परसन मार भी सकता है जेकर बोडी देविच अधी पाणी दी अक्सेस देविच लोस हो जाए ठीक है तो अक्सेस ओफ वाटर जिड़ा है गां जेदा डिलूट कर देना बोडी फ्लूड जनों अना तो यह करके किया है कि विछी बोडी पार्ट से देंदर जेकल फ्लूड बोडी देंदर वाटर जड़ा हैगा जमा होना शुरू हो जे ऐसा डिजीज नों सी ओए टीमा भी कहन देयां ठीक है तो देरफूर अक्सेस ओफ वाटर जड़ा हैगा वेस्ट प्रोड़क्टी है वह सी पसीने दी फॉर्म देव भी बार निकल दा रहेंदा तो बोडी दे अंधर वाटर ते साल्ट दा बैलेंस बना के रखना यह तुसी किसे ना किसे पढ़िया होएगा इन उसी कहने है ओस्मो रेगुलेशन ठीक है जी अगे ताट कुला गया विटामिन्स होर्मोन्स है ना सो एक तर रेगुलेटरी बार लेक तो पहुत सारे स्पाइसी जड़े हैं इनन देभी बोलेटाइल कंपोनेंट सुन देया है ठीक है ना सो इभी लंग से देवारा सी थोड़े बुते ना बार करते रहने देख लो जड़ी आसी स्पाइसी खांदेयां ड्रग्स वगरा जड़े हैं इभी किड़नी बार करते बोल्डी देवेच उन देखने ना सो ऑफिर इना दी ब्रेकडाउन होके जो भी प्रोड़क्ट से बने हैं ठीक है ना सो पता लग जान्दा यूरेन टेस्ट करके पता लग जान्दा जड़े तुसी ड्रग्स मतलब मैं नहीं कहारी के जड़े तुसी नश्य करते वहीं ड्रग्स नहीं होंदे हैं जड़ी असी मेडिसंस भी खांदे हैं किसे भी मारी देलाज देली ना उन्हानों भी अपड़ द्रग्स जी कहन देयां ठीक है इसे तरीक दर जितमें तरह शुरूत विच दस्या के फीसी बार कड़ना ठीक है वह एक्सक्रीशन नहीं है ठीक है ना फीसी जड़ी है गयाने वह दे विचे बेस्ट मेटीरियल ता हुंता ही है ना जड़ा के एक्सक्रीट किता गया बाइल दे द्वारा बाइल पता ना थालूं वाइल जूस जो के नीवर से क्रीट करता ठीक है जा फिर रेक्टल एपीथीलियम वगरा सो मदलब सि अंडेजेस्टीबल जड़ा है रमेन्स बची याना फूर दे विचोंदी जो सॉलीड वेस्ट वस्ट असी बोडी दे विचोंदी कड़ी है ठीक है जा फिर बोडी जड़ी है उते अंदर मैटापलीजम होया थी सो अंडेजेस्ट जड़ा है का सिंप्ली ट्रेवल्स थू साथ डेजस्टी प्रैक एंड पासीज आउट इस एलिमिनेशन वसी की कह देने हैं जा फिर डीफीकेशन कह देन देयां गल समझागी तानों ठीक है ना सो इस तरीके देनाल सॉलिड वेस्ट जड़ी है गी है उनों बार कड़ना जड़ा है ना ठीक है सो ओ एक्सक्रीशन चनि है जांदा आगे जाके तानों आना है ओसमों कंफर्मर्स ठीक है सो हो मियोस्टासिस एज़े तानों याद है ते लिविंग ओर्गिनिजम दे क्रेकरिस्टिक्स दे विच भी मैदानों थोड़ा पोता जड़ा है गाओ पड़ाया या सो बच्छे मतलब कि अपनी इंटर्नल बोड़ी टेंपरेचर नों मेंटेन करके रखना बार बार में जिन्दन दे मर्जी हलात होन ठीक है ना अपने बोड़ी दे इंटर्नल टेंपरेचर नों मेंटेन करके रखना आसे ओनों कहने हों मियोस्टासिस है ना सो ओसमों रेगुलेशन एक्सक्रीशन ए बहुत ज़द तो प्रोसेस जना मैं दोना पहले दस न सी ओस्मो रेगुलेशन की यूंदिया है बोड़ी ते अंदर सौल्ट ते वाटर ता जड़ा बैलनस है गाना उन्हों मेंटेन करके रखना थीक एंसो जिदा के कोई भी बोडी फ्लूड है ना बोडी दें दर पहुत सारे फ्लूड हो इंट्रास अलूलर फ्लूड मतलब के जड़ा के सैल देंदर होना इक्स्ट्रास एललर हना जड़ा के सेल्स तो बार होना जैमेंके टिशू फ्लूड बलाडड लीम्फ हना जैल्स दे बार कुम फिर रोया उन्दा ता दे बलाड वैसल्स देविच ठीक है तो उसमो रीएश त्रॉचन थी यह ताइप है तो इस बिच गिया है कि वाटर जैड़ा है को बीच पर देशन तों कि दरुन मुव बोहुत इंपोटेंट मैं सब्सक्राइब मेंब्रेंस देखो बोड़ी दे अंदर सेल्स हैं सेल्स दिया मेंब्रेंस हैं सेल्स टा स्ट्रक्चर तुसी पढ़िया हो या थेगा ना प्लाज्मा मेंब्रेंस या या यह ना मैंग्षिक्ट पहला रखिष्ट कर कि युद्ध व्यूज्य गणिदी अधार्याइब चाहिए ना बाट थाकिन हम्नु भी अफंड़ी अंदर भार आ जान देनिया सेल्देऊं दें अंदर बार इना विच्छों दी लांग के कोई वी अंदर बार जा सकता उन कि बोड़ी दे अंदर बहुं सारे चीज़ां solution form दे विच पढ़िए हो यह तुसी कमेस्ट्रीच भी जुरूर पढ़िए हो ना solution कितना बंदा बचे किसे liquid दे विच असी कोई solid पॉल दिये ना ते solution बंज अंदर जेड़ा तुसी liquid लेया उन्हों असी solvent कहने है ते जो तुसी ओदे विच solid पाया ना उन्हों असी salute कहने है जिस तरह के पाणी दे विच असी नमक पॉल दिये नहीं बड़े सारे solutions जड़े हैं जिए करां दे विच भी तुसी स्कंज़बी बनान देओं नहीं ठीक है कदी बना यू नहीं है सो पाणी देवी जैसे की पॉल देबाया नमक ते चीनी पॉल देबाया ठीक है ना सो पाणी जड़ा है का ओ सॉल्वेंट है फिलका ना साल्ट ते शूगर जड़े है गया ओ सुल्यूट पार्टिकल्स है गया तो देख्या है solution बन गया तो इस तरह के दिना बच्चे डिया जा जान देना जा सॉल्ड पोर्शन गया जा फिर लीकवर पोर्शन गया सेमी अधिनेंच हाफ ते तीसरी टाइप या इंदा ना और ना स्लेक्ट कर दिया तो हर एदा इनी जनों मर्जी जान दिन दिया जान पर मियबल दी तरह मोपहां सेलैक्ट कर दिया ठीक है कि सुल्यूट पे जना अपने विचोंदी के सौन्वेंट पेजना तो इस तरीक्ष दिना तिन तरीक्ष साथ यां मेंब्रेंज हों दिया ने पर मियेबल सेमी पर मियेबल इसे तरीक्षट दिना डिफ्यूज़नदी प्रोसेस को से बड़ी बारी सुनी होई यह है है भाना वैसं जैसे जट सारी अगलना पड़िया पड़ियां हैं ए फिक अभी लंग्स दें विच ऊक्स लाइघ जादा है यह नहाँ थीक थो अक्सीजन ब्लाट चली जाने ते ब्लाट वारी आपार्मन अग्साइड अड़ी चली जाने दियां तो डिफ्यूजन प्रोसेशिस प्रो बचे हाइपो टोनिक सुलूशन उन्दे जित जिता के पाणी देविच्छ जेकर पाणी एक गलास पाणी है ठीक है ना असी ओधेविच्छ चार चमर च जेड़ा हैगा उन नमक पादिता ना समधे तो किन्हा संगना सुलूशन बन जाएगा उन हाइपर टोनिक हो जेगा जड़ी हागी है इस दिफ्यूशन दी हेगग क टाइप है एदे बिच मूमेट हो रही है वाटर दी ठीक है ना किता हो दी एक डिल्यूट सुलूशन तो कि दर बात पास कि मतलब हैंगा टूटल स्लिउट कंसेंट्रेशन छाना सो उसी स्लूशन देंदर किना ले आएगा ठीक है न सो इन्हों से एक्स्प्रेस एदगा भी कर दिया मोल्स ओफ सलूव्ट पर लीटर ऑफ सलूशन ठीक है जी एक लीटर तुसी टॉपिक नो सुनना है सो ओस्मोल एरेटी ता मतलब जिदा नो समझ आ गया ना ठीक सो ओस्मोल एरेटी ता मतलब टॉटल सल्यूट कंसेंट्रेशन है ना जुन्हों सी किस रीक दर एक स्पैस कर दें भी जैकर सी एक लीटर स्लूशन ले रहे यहां ते ओधर विचे किन्ने मो सब्सक्राइब कर देख से लीटर सो श्मोल एरेटी जडिए है कि उनन मे यह विचे युनीर्ट की यूज कर दे हैं ठीक है मिली जो ओस्मोल पर लीटर जिदा के फ्रेश वाटर दी जडिए है तो 50 मिली जो समोल तो भी कट हो सक दी है तो इस निगर जेकर सिंग ना इसमो विच रखंगे ना तो नहीं होएगा ना उस्वेल करनगे ना श्रिंख करनगे है ना पर तोसी हाइप टोनिक सोलूशन देपीच है यहिट ऊमाम आप जैसे नहीं पान निकल जाएगा तो श्रिंक कर जाणके जेकर तुसे उन्हां हाइपोटोनिक सिलूशन दे विचे रख्या हो या तो पानी उन्हां दे अंधर चला जाएगा ते उस स्वेल कर जानगे तो इस तरीके दिना थ्री सिलूशन होंदे हैं हाइपोटोनिक, हाइपोटोनिक ते आईसोटोनिक अगे ताड़े बुलागे Osmo Conformers, Osmo Regulators, Osmo Conformers जड़े हैं तो ऐसी कह सकते हैं कि ओओ ऐनिमल्स है गया है ठीक है जड़े के actively control नहीं कर पांदे Osmotic Conditions जड़े हैं तो याने अपने Body Flutes दे अंदर Osmotic Conditions नहीं कर पांदे हैं ठीक हैं सो उन्होंदे Body Flutes दे अंदर की है अधी Fluids दे Concentration दे वीच चेंज़े आंदे ही रहें दियाने जितन दियां के आलेद वाले दे मीटियम दे वीच चेंज़े आंदे हैं जड़े हैं जड़े हैं कि पुस सारी Marine Invertebrates जड़े हूंदे हैं लिच उपने अंधर आपणे इंटेंडे करे रख सकते हैं व Department कर सकते हैं तय् Dafür कर सकते हैं जड़ेना ले नुदे अभार मीडियम दे भीच ठीक है किस तरीके दीसमोलैरिटी है वो देना लेना नो कोई फरक नहीं पेंदा ये अपनियां इंटर्नल कंडिशन्स नो रेगुडेट कर सकते हैं जी में के बहुत सारे अक्वाइटिक इन वर्टीब्रेट्स जड़े हैं गया हैं तो इस तरीके दिनाल मतलब के समझागी हों तानो ओस्मो कॉन फर्मर्स जड़ कर सकते हैं तो फिर आगया है उन्हानों नादे बारवले मेडियम दिनाल कोई फरक नहीं पेंदा ओपनियां इंटर्नल कंडिशन्स नो रेगुलेट कर सकते हैं तो फिर आगया टॉपिक एक्सक्रीशन ठीक है सो मेटाबोलिक रेक्शन्स जड़े किसे भी अनिमल बोडी द बड़ा भी दितते हैं तो प्रोटीन्स नुक्ली कैसे ना दी ब्रेक्टाउं तो बंदे हैं तो एक्सक्रीशन है किया है नाइक्रोजिनेस वेस्ट प्रोड़क्ट दी एनिमल दी बोडी तो ता जो रेगुलेट किता जा सके इन्हों कंपोजिशन ऑफ बोडी फ्लूट्स ठीक है टीशूज दे हैं धी कंपोजिशन नुक्त एन्हों से कहने एक्सक्रीशन सो बचे फाइदा किया है नैचरोली एक वोलियम कंपोजिशन आयन सदा कंटेंट पी एच वैल्यू ओस्मोटिक प्रेशर बोडी फ्लूट्स दा क्योंकि उदे विच्छोंदी की कर दें द दिए गिया है बोडी देंदर होमेोस्टासिस मेंटेन करके रख दिया नहीं ठीक है तो चैमिकल कंपोजिशन मेंटेन करके रख दिया है तो बेस्ट प्रड़क्ट्स दा बोडी देविच उन्दी बाहर निकलना बहुँ ज़्यादा जरूरी है नो इस्क्रीट्री और शना है इन वर्टीब्रेट्स है गया है नहीं उन्होंते कुल सिंपल ट्यूबलर फॉर्म देविच हो सकते एक्सक्रीटी और्गन जद की जड़े वर्टीब्रेट्स है गया जिवेंके असीवी मैं तो पहला ही तसे हां साथे अंदर किड़नी किड़निया प्रेशन है गया ने प्रिंसीपल मेटापोलिक वेस्ट जड़ी है इस वेस्ट नों बाहर कटन देविच हेल्प कर देया यूरी इन्फॉर्मेशन देविच हेल्प कर देया इसे करके ही यसी जड़ा पूरा एक्सक्रीटरी सिस्टम है ना यूमन बींग दा यूरेनरी सिस्टम है वोगे जब बहुत कुछ आ जाला करने हैं किड़नी या नहीं आ दियां किड़नी ता मेल एक्सक्रीटरी ओर्गन है ठीक है अब बहुत सारे बहुत सारे ओर्गन्स जे में टैंथ जबी थोड़ जे पड़े हो यूरीटर्ज यूरी च्टेमाम दिया हैं यूरीटरी च्टीम एंषानी एक्सक्रीटरी ओर्गन है जा हम जाना है क्याला स्याम एनची शेय गत्भा in याउनरी यूर्गन हे उप्राइंच च्टीमें सरह आ जे जाली को एक्सक्रीटरी औरी और्टमार्द Supp 묶्क नियां है तब जोट कर बहुत हि सो बेस्ट मेंटर जड़ा हैगा यह सिंपल डिफ्यूजन दी प्रोसेस दे द्वारा ही अपनी सेल मेंबरेंटों बार पानी देविच निकाल दिन्दे है ठीक है ना सो ओक्यों के स्लूट कंसेंटेशन काट है ना सो उनना दे अंदर जादा है सो अपनी बेस्ट नो बार पान मेंबरें दे ठ्रू ठीक है केली ग्रीक्रोसेस दे द्वारा इं धि फ्यूजन प्रोसेस दे द्वारा बावर निकालट Карन देंदे समस्थे हो सो वाटर जीड़ा हैगा वोधै अंदर वेस्ट मेंटे मेंतर होंदा नुई बार करेझ था जंदा बाव करदे जन्दुेच वर हाइपोटोटोनीके इन्वारमेंट दे द्वारा गेन किता हुंदा है ना यह का इस फाल्टूता पाणी जड़ा हैगा वो अपने कॉंट्रेक्टाइल वेक्वूल्स दी मतद देना ना कॉंट्रेक्टाइल वेक्वूल कम्पलेक्स आधिखो आतानों दुखाया है बचे कॉंट्रेक्टाइल वेक्वूल अदेन्द आमीबा पैरामीशियम वेगारा जड़े प्रोक्टो जोन्स है ना उनना दे अंदर इस तरीके दा एक्स क्रीटरी सिस्टम बने आ होंद आ है ना खूरेके वेस्ट किते देंदें कॉंटक्टाइल वेक्यूल सब्सक्राइब शुटे-चोटे-चोटे-चोटे पूर्टे तरह बार पेज देंदें इस त्रेके ताहल, marine parasitic protozones जड़े हैं, do not have this problem हुआ ना, उननो कोई किसे किसल दी problem नहीं आदी क्योंकि उनना इन्वार्मेट जड़े हैं आइसो टोनिक हैं तो इसकर की उनना जुरूर्थ नहीं पेंदी है पर जड़े हाइपोटोनिक इन्वार्मेट देविच रहने ननों contractile vacuum complexity जरूर्थ पैंदी है, अगे तड़ गोला निया sponges, so sponges दे अंदर main excretory product कोणे ammonia, यह cells नो बाहर कर दिंदे है, अपनी वेस्ट नो किदे, केडी process दे दौरा, diffuse दे दौरा, पाणी दे विच, पाणी दे विच, पाणी दे विच, पाणी दे विच, पाणी दे विच पाणी होना, फिर तो दोबारा fresh oxygen जड़े हैंगे, sponges दे अंदर लेयांदा, so canals to waste matter जड़ा हैंगा, यह पाणी दे क्रण्ट्स जदो अंदर अंदी हैं लेहरां अंदियां, ठीक आँ, oxygen लेयां दियां वेस्ट बाहर लेजां दियां, वो सरी sponges जाद करके marine हों दियांए हन ठीक है, तो उननों कोई जैदा problem फिर नहीं आँ दियां, ठीक है, so hypotonic fresh water दे विच जड़ांदी हैंगे, तो जाद की कुछ जड़े हैंगे, वोगथे कॉंट्रक्ट है वैक्योल्स दे विजोत पैस कदियां, अगे तट पुलागे, Cylantriates, Cylantriates दे दिविच तट कुर जम वाटर आना है का उन्हें फिर ओक्सीजन लेया नहीं है वेस्ट फिर बाद लाए जा नहीं है तो बहुत सारे जड़े सिनट्रेट्स हुंदे हैं ना जिवेंके हाइडर गारा मैरीन हुंदे हैं उन्हानों भी ऑस्मोराइगोनेशन कोई भी प्रॉग्लम नहीं आंदी है अध नहीं के वर्म सदेविच केड़े एक स्कृत्री ओर्गन हुंदे भी इंप्टिशन देविच पॉस्टन पुछे जांदे है नेफरीटियां ठेक है एंटनरे एंडम मेख्टिरी ग्लेंड्स अंक्रस्टेशियन सदेविच माल पीकियन ट्प्यूल्स इंसेक्ट्स देविच सेंटी पीड्स मिल पीड्स वगरा इना देविचे की है माल पीकें ट्प्यूल्स एक स्कृती ओर्गन मलसक सदेविका वट्प्रेट्स देविच खिड़नीज है समध्ट प्यों लोग हो सकते हैं एत्ध हैं तो सी वीडियो में सुनना